Hello everyone, welcome to VET PROFESSIONAL. आज हम बात करेंगे एक्सरेज के बारे में और एक्सरेज में क्या क्या इक्विपमेंट्स यूज़ की जाती हैं उसके बारे में। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि एक्सरेज क्या होती हैं। एक्सरेज बेसिकली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiations हैं जिनमें हाई एनर्जी है, हाई फ्रिक्वेंसी है, लेकिन शॉर्ट वेवलेंथ है। इसका कोई भी चार्ज नहीं है, कोई भी मास नहीं है, and they travel with the speed of light in a straight line. ठीक है, तो एक्सरे डिस्कवर किसने की थी? विल्हेम कोनार्ड रोएंटजन ने। ये प्रोफेसर ऑफ फिजिक्स थे 8 नवंबर 1895 में। अब इंडिया में इसका क्या रोल है मैं बताऊंगा। एक्सरेज नॉर्मली ह्यूमंस में तो यूज़ की जाती हैं, हम एक्सरे ह्यूमन में निकालते हैं, लेकिन एनिमल्स में वेटनरी में इसका रोल जो है ज़्यादा प्रोमिनेंट हुआ नाइनटीन सेवेंटीज़ में, जब डॉक्टर ए के भार्गव थे, ये एसोसिएट प्रोफेसर Radiology के हिसार में, हरियाणा में। इन्होंने जो है Radiology का यूज़ जो है लाया वेटनरी साइंसेज में। अब की पॉइंट जैसा कि मैंने बता दिया आपको, एक्सरे जो हैं विल्हेम कोनार्ड रोएंटजन ने डिस्कवर की 8 नवंबर 1895 में। अगला पॉइंट जो आता है Radiology. Radiology आपने नाम काफ़ी बार सुना होगा, बेसिकली एक मेडिकल टर्म है, वेटनरी में भी यूज़ होती है। तो Radiology क्या है? Radiology is a branch of medical science which deals with the diagnostic and therapeutic application of radiant energy, that is X-rays, gamma rays in the animals and human beings. Diagnostic and therapeutic application मतलब कोई हमने एबनॉर्मल जैसे बोन का फ्रैक्चर हो गया उसको हमने डायग्नोज करना है, या कोई ऑर्गन में एबनॉर्मेलिटी या लंग्स में निमोनिया हो गया उसके लिए भी हम जो है डायग्नोसिस करते हैं तो एक्सरे यूज़ करते हैं, तो वो diagnostic purpose हो गया। थेराप्यूटिक एप्लीकेशन है, हमें पता लगेगा कि हमने ट्रीटमेंट में उसमें क्या करना है, उसके लिए भी यूज़ किया जाता है ये। फिर आता है एक्सरे, मैंने बता दिया आपको special type of electromagnetic radiation है। इनकी जो शॉर्ट वेवलेंथ है वो है point one two point five angstrom और हाई एनर्जी है इनकी twenty five to one twenty five kilo electron volt. High frequency है, no mass no charge, behave like waves, travel with the speed of light in straight line. अब हम ये बात करेंगे, ये आप देख सकते हैं एक्सरे मशीन जो है ये स्मॉल एनिमल की एक्सरे मशीन है, यानी जैसे डॉग और कैट का इसे हम एक्सरे करते हैं। इस तरह लार्ज एक्सरे मशीन भी होती है, उससे कैटल, बफेलो, हॉर्स उनका एक्सरे करते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं अलग अलग मार्किंग्स लगी हैं, A B C D E F. जैसे ए की बात करेंगे तो ए क्या है? X-ray tube encased in a metal house. B है वेरिएबल अपर्चर कॉलीमेटर। सी है एक्सरे ट्यूब स्टैंड। डी है X-ray table for positioning patient. E है कंट्रोल पैनल और console. F portable lead wall screen for the protection against the scattered radiation during X-rays exposure done in the same room. तो ये एक एक्सरे मशीन का लेआउट है रफ सा। और ये आप देख सकते हैं कि ये पीछे हमने जैसे आपको दिखाया, ये जो ई पार्ट था, क्या था ई? कंट्रोल पैनल और कंसोल। तो ये कंट्रोल पैनल और कंसोल जो है ये उसको दिखाया गया बड़ा करके, क्या क्या बटन्स होते हैं देख सकते हैं आप इसमें।
इसके बाद हम बात करते हैं एक्सरे फिल्म्स होती हैं, ये पॉलिस्टर की बनती हैं। ये एक्सरे फिल्म जिसमें रखी जाती हैं वो वाला बॉक्स है, मतलब उनका पैकेट्स कह सकते हैं इसको आप। ये एक्सरे इल्यूमिनेटर है, जब हम एक्सरे किसी का निकाल लेते हैं फिर हमें एक्सरे देखना हो, जैसे हम लाइट में देखते हैं ना एक्सरे, तो एक्सरे हम यहाँ पे हैंग कर देंगे, क्लिप कर देंगे और पीछे से लाइट आती है, हमें एक्सरे दिखाई देता है ऐसे। ये एक्सरे इल्यूमिनेटर विद एडजस्टेबल, जैसे जो पिछला वाला ये जो आपने देखा इसमें जो लाइट है ये एडजस्ट नहीं होती है, लेकिन जो ये वाला एक्सरे इल्यूमिनेटर है इसमें लाइट एलईडी इसमें लगी होती हैं, ये एडजस्टेबल लाइट्स होती हैं, आप लाइट की जो इंटेंसिटी है कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये एक्सरे कैसेट्स आ गई। बेसिकली इन एक्सरे कैसेट्स के अंदर जो है एक्सरे फिल्म को लोड किया जाता है, फिर जो है एक्सरे लिया जाता है। ये एक्सरे फिल्म ड्राइंग हैंगर है, ये क्लिप्स लगे हैं। एक जब हम एक्सरे ले लेते हैं, यानी कि एक्सरे फिल्म जब एक्सपोज हो जाती है एक्सरे के साथ, तो इन फिल्म्स को प्रोसेस किया जाता है, केमिकल प्रोसेसिंग होती है darkroom में जाके, वो भी आगे बताऊंगा मैं आपको। तो ये प्रोसेसिंग का बेसिकली स्टेप है, उसमें यूज़ होता है एक्सरे फिल्म ड्राइंग हैंगर। ये लेड ब्लॉकर आ गया, या डिवाइडर बोलते हैं इसको। लेड ब्लॉकर का बेसिकली काम होता है कि ये एक्सरेज को जहाँ पे मतलब हमें एक्सरे चाहिए वहाँ पे तो एक्सरे जाएंगे, और जहाँ पे हम ये लेड ब्लॉकर रख देंगे वहाँ पे एक्सरेज पास नहीं करते। तो ये प्रोटेक्ट करता है ताकि एक्सेसिव जो है कोई ऑर्गन जो नहीं जो एक्सपोज करना है उसको हम शील्ड कर सकते हैं, मतलब एक्सरे लेड ब्लॉकर हम रखेंगे तो उस पोर्शन में एक्सरे नहीं पहुंचेगा। ये एक्सरे फिल्म हैंगर है, इसका भी काम प्रोसेसिंग में आता है जब एक्सरे प्रोसेसिंग करते हैं फिल्म की हम। और ये x-ray film hanger clip type है। बेसिकली प्रोसेसिंग का मतलब होता है एक्सरे फिल्म को जब एक्सपोज करवा दिया हमने एक्सरे लाइट से, तो उसके बाद उस एक्सरे फिल्म की प्रोसेसिंग की जाती है जिससे वो radiograph में डेवलप होता है। देखिए सबसे पहले पता होना चाहिए कि एक्सरे और radiograph में क्या डिफरेंस है। एक्सरे फिल्म सिंपल हम बोलते हैं जो एक शीट है उस पर कुछ भी नहीं है, और radiograph का बोलेंगे जब एक्सरे फिल्म के ऊपर लाइट पड़ चुकी है और फिर अब जब उस फिल्म की केमिकल प्रोसेसिंग हो जाएगी तो वो एक radiograph बन जाता है। जैसे ये तो एक radiograph है, डेवलप हो चुका है। फिर ये प्रोसेसिंग टैंक, जैसे मैंने बताया प्रोसेसिंग जो केमिकल प्रोसेसिंग हम करते हैं एक्सरे फिल्म की, वो इन टैंक्स में होती है, चार टैंक्स होते हैं, बेसिकली darkroom में प्रोसेसिंग होती है इनकी। ये लेड गॉगल्स हैं, जब एक्सरे जो कर रहा होता है ये उनके प्रोटेक्शन के लिए होता है लेड गॉगल्स। बेसिकली एक्सरे जो है हार्मफुल रेडिएशन ही होती हैं एक तरह, अगर ज़्यादा देर exposure अगर एक्सरेज का हो जाए तो टेरेटोजेनिक इफेक्ट्स हो सकते हैं, cancer, leukaemia basically blood cancer हो सकता है, या फिर जो हमारे जेनिटल ऑर्गन्स हैं उनमें स्पेसिफिक सेल्स होते हैं, जैसे हमारा स्पर्मेटोगोनिया हो गया या ओवा हो गया, वो उनमें टेरेटोजेनिक इफेक्ट्स प्रोड्यूस हो सकते हैं और उनके में म्यूटेशन हो जाएगी, और उन म्यूटेशन की वजह से जो आगे फर्दर चाइल्ड प्रोड्यूस होगा उसमें भी म्यूटेशन होगी, और मे बी अगर वो फर्टिलाइज एग हो भी जाता है तो शायद वो डेथ हो जाए उस, उस एग की। उसके अलावा बहुत से हार्मफुल इफेक्ट्स हैं एक्सरे रेडिएशन के अगर ज़्यादा देर exposure हो तो।
तभी जो है ये जेनिटल शील्ड डाली जाती है, जेनिटल शील्ड जेनिटल ऑर्गन को प्रोटेक्ट करती है। इसी तरह ओवरियन शील्ड होती है और ये थायराइड शील्ड है, थायराइड ग्लैंड के आसपास इसको पहनते हैं। बेसिकली जो एक्सरे रेडिएशन है उनका ज़्यादा इफेक्ट कुछ स्पेसिफिक ऑर्गन्स पे होता है, ऐसे ऑर्गन्स जिनमें जो कॉन्टीन्यूसली रिप्रोड्यूस कर रहे हैं, जो कॉन्टीन्यूसली डिवाइड कर रहे हैं सेल्स, ऐसे जैसे थायराइड हो गया या फिर जेनिटल ऑर्गन्स में स्पर्मेटोगोनिया हो गया जिससे स्पर्म बनता है वो कॉन्टीन्यूसली डिवाइड करते हैं, या ओवा हो गया। तो इन सेल्स जो हैं बेसिकली ये स्पेसिफिक है, मतलब काफ़ी radiosensitive है, इन पे एक्सरे रेडिएशन का बहुत ज़्यादा हार्मफुल इफेक्ट होता है, इसलिए इनको प्रोटेक्ट करना ज़रूरी है। ये लेड एप्रन आ गया, बॉडी को प्रोटेक्ट करेगा। बेसिकली लेड का काम होता है एक्सरे रेडिएशन को ब्लॉक करना, तो लेड एप्रन पहनने से या फिर लेड ग्लव्स हो गए या शील्ड हो गई, इससे आपको प्रोटेक्शन होगी एक्सरे के रेडिएशन से। लेड एप्रन हो गया, फिर आ गए लेड लेटर्स। इससे हम बेसिकली एक्सरे के ऊपर मार्क करते हैं, कोई डेट लिख सकते हैं, उस एनिमल का नाम लिख सकते हैं कि ये डॉग का एक्सरे है, कैट का एक्सरे है, डेट लिख सकते हैं। इसी तरह लेड बॉक्स, लेड बॉक्स में जो है एक्सरे फिल्म स्टोर करके रखी जाती है, क्योंकि एक्सरे को कभी भी डायरेक्ट सनलाइट में एक्सपोज नहीं किया जाता। अगर एक्सरे फिल्म सनलाइट में एक्सपोज हो जाए तो वो ख़राब हो जाती है, किसी काम की नहीं रहती, उससे एक्सरे नहीं निकल सकता फिर। अब ये जैसे मैंने बताया लेड एप्रन है, लेड ग्लव्स हैं, लेड गॉगल्स हैं और थायराइड शील्ड है। अब एक टी एल डी बैज होता है करके, ये बेसिकली टी एल डी बैज क्या होता है, जो लोग एक्सरे में काम करते हैं ज़्यादा देर, ये उनको जो है लगाया जाता है, वो लगाते हैं। बेसिकली इससे पता लगता है कि कितनी रेडिएशन जो है किसी इंसान के अंदर गई है, कितनी रेडिएशन उसको हुई है, कितनी रेडिएशन उसके अंदर गई। तो बेसिकली टी एल डी बैज जो मेजर करता है the amount of radiation which a person gets during the X-rays. ये टी एल डी बैज वो लगाते हैं जो एक्सरे निकाल रहे होते हैं, ये पेशेंट नहीं लगाता है, जो एक्सरे कर रहा है, जो Radiographer है, ठीक है, वो लगाएगा टी एल डी बैज, जो काम कर रहे हैं या फिर एक्सरे रूम में वो लगाते हैं ये। तो इस टी एल डी बैज से पता लगता है कि कितने अमाउंट जो है रेडिएशन का पास हुआ है बॉडी से, क्योंकि रेडिएशन का जो है हार्मफुल इफेक्ट मैंने आपको बताया होता है बॉडी के सेल्स पे, तो उससे पता लगता रहता है कि हम इसको मंथली जो है एनालिसिस के लिए भेजते हैं फिर टी एल डी बैच को कि कितनी रेडिएशन पास हो रही है। फिर हमें पता लगता है कि कहीं हार्मफुल लेवल की रेडिएशन पास हो रही है या उससे कम है, तो वो पता लग जाता है। फिर ये टी एल डी बैच का थोड़ा बताया हुआ कैसा होता है। बेसिकली टी एल डी बैच के अंदर टी एल डी कार्ड होता है और टी एल डी कैसेट होती है। तो इस टी एल डी कार्ड को टी एल डी कैसेट में लोड करते हैं। अब टी एल डी कार्ड को हमने लोड किया तो जो टी एल डी कैसेट है इसके अंदर तीन कंपोनेंट होते हैं। सबसे ऊपर जो है ये कॉपर एल्यूमिनियम फिल्टर है, दूसरा वाला पर्सपेक्स का बना होता है और तीसरी ओपन विंडो है।
अब darkroom की मैंने बात कर रहा था कि एक बार जब एक्सपोज हमने कर दिया पेशेंट को एक्सरे के लिए, उसके बाद फिर darkroom में एक्सरे फिल्म की प्रोसेसिंग होती है जिससे हम वो radiograph बनता है। तो darkroom में क्या क्या होता है, प्रोसेसिंग टैंक होता है, वार्निंग लाइट होती है, लॉकेबल डोर होता है, फिल्म बिन होता है, लोडिंग बेंच होता है, पास बॉक्स है, सेफ लाइट है। वैसे सेफ लाइट देखो, अब रेड लाइट दिख रही है आपको, रेड लाइट में काम करते हैं darkroom में, और कोई भी लाइट यूज़ नहीं करते वहाँ पे। दस वाट का बल्ब लगा सकते हैं, टेन वाट का बल्ब लग सकता है रेड लाइट में। वॉश बेसिन होता है, ड्राइंग कैबिनेट होता है, हैंगर्स होते हैं फिल्म सुखाने के लिए। ये एक आप कह सकते हैं मतलब डायग्राम है बताने के लिए कि darkroom में क्या-क्या होता है। देख सकते हैं जैसे इसमें लिखा हुआ है, आप खुद भी पढ़ सकते हैं इसको। उसके बाद एक स्टैंडर्ड लेआउट है darkroom का। दो साइड्स होती हैं darkroom में, dry side, wet side. Dry side में एनलार्जर होता है, कटर होता है, और वेट साइड में आपको मैंने बताया फोर टैंक्स होते हैं जिनमें प्रोसेसिंग की जाती है एक्सरे फिल्म की। पहला जो प्रोसेसिंग टैंक मैंने पीछे बता दिया कैसा दिखता है, तो पहला टैंक होता है डेवलपर, दूसरा होता है स्टॉप बाथ, तीसरा फिक्सर, चौथा वाटर, और साथ में जो होता है ड्राइंग एरिया भी होता है इसके। अब लास्ट में जाने से पहले आपको थोड़ा मैं बता दूं कि आपको पता है कि एक्सरे सेंटर जो हैं लोगों मतलब होते हैं, काफ़ी जगह एक्सरे शॉप्स होती हैं जहाँ एक्सरे किए जाते हैं, तो वो अपनी मर्ज़ी से एक्सरे वहाँ पे नहीं खोल सकता कोई भी, या एक्सरे का रूम या एक्सरे करने के लिए, तो उसके लिए हमें एक बोर्ड की अप्रूवल लेना पड़ता है। वो कौन सा रेगुलेटरी बोर्ड है? Atomic energy regulatory board of India, A E R B. ठीक है, इसके अप्रूवल के बिना कोई भी एक्सरे जो है नहीं मतलब कर सकता या एक्सरे रूम एस्टैब्लिश नहीं कर सकता कोई भी। इनका सर्टिफिकेट होना चाहिए, इनका अप्रूवल होना चाहिए, तभी एक्सरे जो है रूम खोला जा सकता है। तो इसके अंदर ये क्या करते हैं, फंक्शन क्या है basically atomic energy regulatory board का? Safety assessment for granting the licence, regulatory inspection, development of regulatory safety documents. यानी कि अब ये देखना पड़ता है कि कोई रेजिडेंशियल एरिया तो नहीं है, आसपास पॉपुलेशन ज़्यादा तो नहीं है जिसकी वजह से रेडिएशन का इफेक्ट उन पर भी हो। तो ये सारी चीज़ें देख के फिर वो बोर्ड जो है रेगुलेटरी अप्रूवल जो देगा, अप्रूवल मिलेगा, तो उसके बाद ही एक्सरे रूम एस्टैब्लिश हो सकता है। तो ये बोर्ड एस्टैब्लिश कब हुआ था? फिफ्टीन नवंबर नाइनटीन एटी थ्री में। ठीक है, तो यही थी आज की वीडियो।